अकिलेश यादप के 400 सीट जीतने के दावे पर भासपा फार पंच जंगलागी 45 साइकल से नहीं जीती जाती रेज गुजरात और गोवा में कहीं बिगड़ना जाए सियासी खेल अभी से ही अंदरूनी रिपोर्ट ले रही भीजे भी मोगा पहुंचे नपजोस सिंग शीतू कहा हमें दिल्ली मॉडल की जरूरत नहीं पंजाब अपने आप में ही मॉडल होगा साइकल यात्रा का प्लान सुनकर महानगर अध्यक्ष पर भढ़के सपा प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल बोले 40 साल से कर रहा हूँ राजनी ती अगस्त में लगातार बढ़ रहे कोरोना के नए केस कल के मुकाबले 4 पीसदी बढ़ोत्तरी के साथ आएक करीब 45,000 माम ले नमस्कार आप देख रहें डीबी भारती समाज़ार मैं हूँ आपके साथ वर्षा वर्मा खबर है उत्तपरदेश के महाराज गंज से महाराज गंज जनपत की घूगली पुलिस और क्राइम ब्रांच की टीम ने बाइक लूट की घटना को अंजाम देने वाले तीम लुटेरों को ग्रफतार कर उनके कबजे से लूट की गई बाइक मोबाइल और नगदी बरामत की है पुलिस अदीचक कार्याला इस्तिस सबागर में आज एक प्रेस वारता कर अपर पुलिस अदीचक निवेस का टियार ने बताया कि 20 जुलाई को घूगली थाना छेत में अपने क्लीनिक से घर जा रहे एक स्वास्त कर्मी को पहले से घात लगाकर रूटेरों ने रोप कर मा पाचे बाइक, मोबाइल और जेव में रखा नगदी लूट कर फरार हो गए घूगली पुलिस और क्राइम ग्रांच ने गहनता से मामले की जाज परताल की तो आरोपी नेपाल के निकले और भारतिय सीमा छेत्रों में लूट की घटना को अंजाम दे कर आरोपी बाइक को नेपाल में बेच देते थे, पकड़ा गया एक आरोपी नेपाल का तथा दो घूगली थाना छेत्र के ही रहने वाले हैं उनके पास से वही मोटर साइकल बरामद हुई और एक मोबाइल भी बरामद हुआ इन तीन अविक्तों में से एक नेपाल का रहने वाला है और बाकी दो घूगली थाना छेत्र के रहने वाले हैं इनके अपरादिक इतियास और अन्य घटनाओं के भी जानकारी की जा रही है और अन्य अवर्षक कारवियां करी जा रही है परिशान है महेंगाई का बोज नहीं झेल पा रही है सरकार को इस बात का ध्यान नहीं है कि गरीब परिवार कैसे अपना जीवन यापन करे सरकार बड़ी हुई महेंगाई को कम करे जिससे ग्रामीर छेत्र की जनता को राहत मिले इस अफसर पर जिला अध्यक्ष विजयकरड यादब नगरपाली का अध्यक्ष मोहन साहू राजिशबा सांसद आधिकई शपानेता साइकल रैली में उपस्तित रहे खबर है उत्तप्रदेश के एटा से जनपत एटा के विधानसबा मारहरा से समाजबादी पाल्टी के कदावर नेता कहे जाने वाले रंजीत सिंग यादब द्वारा प्रदेश की योगी सरकार के खिलाब समाजबादी पाल्टी की साइकल यात्रा निकाल जोरदार पदर्शन किया गया रास्टी अध्यक्ष के आवाहन पर हजारों की शंख्या में नगर एवं ग्रामीड छेत्रों में सपा कारे करताओं ने शाइकल जुलूस निकाला इस साइकल रैली में मुखे रूप से रंजीत यादब जिला उपाध्यक्ष शमित हजारों कारे करता मौजूद रहे सहर के विधानसभा मारहरा से विशाल साइकल जुलूस निकालते हुए सपा जला उपाध्यक्ष के नेत्रत में शपाईयों ने प्रदेश सरकार के खिलाफ हुंकार खरी योगी सरकार में बढ़ रही महंगाई प्रुस्टाचार और बेरोजगारी जैसे मुद्दों को केंद्रित रखते हुए जला उपाध्यक्ष रंजीत यादब ने प्रदेश सरकार को घेरते हुए कहा कि सरकार दमनकारी नीती पर काम कर रही है साथ ही समाजवादी लोगों को जूटे मुकर्दमे में फजाया जा रहा है लोकतंत्र की हक्त्या की जा रही है इस अफसर पर भारी संक्या में समाजवादी पार्टी के कारेकरता मौजूद रहे सरकार का दुरूद बोर महगाई रष्टाचा दूद खसोड जो इन काले कानून है किसानों के खिलाब उसके जल्दी से जल्दी खतम किये जाए और ये सरकार हर जगए हर मोर्शे पर विफल है उसी का आज हम सब लोग बुरूद कर रहे हैं किसान, नौजवान, मेलाएं इस वीजेपी के सरकार में सभी लोग परेशान हैं उसी का आज ये गुरूद और साइजर रहेली निकाली गए तो क्या ये आपके आज रहेली निकाली गए क्या आगामी विदानसवा चुनाओं को देखते हुए है खबर है उत्तप्रदेश के शिधार्त नगर से जहां प्रधान मंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना के तहस जनपत की शबी 1130 उचित दर की दुकानों पर अन्न महुसब कारेक्रम का आयोजन किया गया जिसके क्रम में विकास खंड जोगिया के ग्राम पंच्चायत मशीना में गरीब कल्याण अन्य योजना के अंत्रगत डुमरिया गंज सांसद जग दंबिका पाल की उपसिती में पात्र लावारतियों को बैगों में रासन वितरित किया गया इस अवसर पर शूजना एवं जन संपर्क विभाग उत्तपरदेश लखनो द्वारा उपलब्द कराई गई एलेडी के माध्यम से पधानमंत्री का लाइब प्रशारण दिखाया गया जिससे गरीबों को किसी प्रकार की शमश्या ना हो कोरोना के दौरान रासन के साथ उज्जवला योजना के लाभारतियों को गैस भरवाने के लिए रुपया तथा धन खाते में 500 रुपय भी दिया गया कि कोविट की दूसरी लहर के बाद फिर देश और देश के लोगों की जहां एक तरफ से कोविट की वैक्सीन से जीवन बचाने का सवाल था वहीं दूसरी तरफ अगरी तुदारमंत्री मोजी जी और देश के सब्सक्राइब की योगी जी ने ये सोचा कि अगर हम केवल वैक्सीन देगें लेकिन इस कोविट की चुनाउतियों में लोगों को काम ने मिलेगा तो अगर उनको खाद्यान में मिलेगा कि जहां भीवार करोन परिवारों को 5 कि यूनिट हम मुफ्त बीपाउली तक नॉंबर तक देगे इससे साफ़ट की आज दिन्या में सबसे बड़ा अभ्यान चल रहा है खबर है उत्तप्रदेश के बरेली से जन्पक बरेली में श्वास्त विभाग की बड़ी लाप परवाही सामने आई है जहां पर डिवाइन होस्पीटल राजिंद्र नगर बरेली ने अवैद वचूली के साथ साथ एक महला की डिलेवरी के दौरान मौत होने से अस्पताल में हंगामा हो गया था मामला जन्पक बरेली के राजिंद्र नगर डिवाइन होस्पीटल का है जहां पर महला की डिलेवरी का ओपरेशन हुआ था जहां पर महला ने एक कुत्री को जन्म दिया था अस्पताल की लाप परवाही के कारड महला की हालत बिगड़ गई आनन्फानन में अस्पताल कर्मियों ने महला का तुरंत डिस्चारज कर गंगासीं होस्पीटल के लिए भेज दिया था यहां पर महला की आज 48 घंटे बाद मौत हो गई परीजनों ने डिवाइन होस्पीटल राजिंद्र नगर के सामने बैट कर हंगामा करना सुरू कर दिया मौके पर पुलिस ने पहुँच कर सबको कबजे में लेकर पोश्टमाटम के लिए भेज दिया है अब देखना ये होगा कि अस्पताल के खिलाप कारिवाई होती है या नहीं कि अगले महीन की तो फिर सार इनने अभी आने की तुरहन आपरेशन कर दिया कि किस जी का उपरेशन करा था ता इस देवरी केस ता इस बत्चे कर क्या हुआ फर च्छटी बत्ची है हमारे बेटी वही के सार्व अच्छा बेटी ठीक टाक है वहाँ जी सार्व ऑप्रेशन गलत गलत हो एससे तुरी भारती समचार नजर हर खबर पर